The governor is a very integral part of the state legislature. लेकिन अक्सर ये देखा जाता है कि जो राज्यपाल है, जो गवर्नर है राज्य सरकारों का, कैसे वो अड़चन डालते हैं कंस्ट्रक्टिव लॉ मेकिंग प्रोसेस में, जो कि कंस्ट्रक्टिव काम लेजिस्लेटिव असेंबलीज कंडक्ट करते हैं, यानी कि जो लोग जिन्होंने चुना है विधायकों को, जो कि लेजिस्लेटिव असेंबली में जाके कानून बनाते हैं, तो कैसे सेंटर स्टेट रिलेशंस बिगड़ते हैं अगर तो गवर्नर इस काम में अड़चन डाले। तो दोस्तों आप सबका मैं स्वागत करता हूं आज के editorial discussion में। ये राज्यपाल के बारे में क्यों बात कर रहा हूं, because दोस्तों आज की चर्चा में जो हमारा लीड आर्टिकल रहेगा वो रहेगा पीडीटी पीडीटी आचार्य जी ने आर्टिकल कल लिखा था हिंदू में, ग्यूबरनेटोरियल प्रोक्रास्टिनेशन, और रोल ऑफ गवर्नर की यहाँ पे बात करी गई है। गवर्नर से रिलेटेड क्वेश्चंस अक्सर हम जीएस टू के मेंस के एग्जाम में देखते हैं, और गवर्नर और प्रेसिडेंट से रिलेटेड जो क्वेश्चंस रहते हैं प्रीलिम्स में भी हमको बहुत बार देखने को मिलते हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट एजेंट है गवर्नर, खास करके अगर हम सेंटर स्टेट रिलेशंस की बात करें तो। इस आर्टिकल को हम डिस्कस करेंगे क्योंकि कल हमने editorial discussion नहीं करा था और ये आर्टिकल कल भी लीड आर्टिकल था द हिंदू का, तो आज इसकी हम चर्चा करेंगे। फिर एक article don't lure but persuade, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की इन्वॉल्वमेंट रहेगी कि भाई जो पार्टीज हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जो बहुत बड़े बड़े मैनिफेस्टोज अनाउंस करते हैं कि हम फ्री में बिजली बांटेंगे, फ्री में you know cycle बांटेंगे, लैपटॉप बांटेंगे, वो सब बांटने के लिए आपके पास पैसा कहाँ से आएगा? वो पार्टी फंड में से तो नहीं आएगा, टैक्स पेयर्स मनी में से आएगा। तो कैसे आप इन कमिटमेंट्स को जो कि आप मैनिफेस्टोज में करते हैं वो कैसे पूरा करने वाले हैं, ये सब जो वादे हैं, ये सब जो प्रोमिसेस हैं पब्लिक डोमेन में आपसे पॉलिटिकल पार्टीज को रखनी पड़ेगी। एक फ्रेमवर्क ऐसा सेट करा गया है। और एक article government policies and intervention से रिलेटेड हिंदू में आया है आज, strengthening the corporate social responsibility framework. Question of the day will be towards the end of the video. So दोस्तों पहला आर्टिकल ये पीडीटी आचार्य ने लिखा है, बहुत नोटेड कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं, फॉर्मर सेक्रेटरी जनरल रह चुके हैं लोकसभा के, काफ़ी अच्छा लिखते हैं। हिंदू में इनका आर्टिकल कभी ना कभी एक महीने में तो आ ही जाता है। <clears throat> तो यहाँ पे देखिए ये वेल एस्टैब्लिश्ड नॉर्म है कि जो बिल है, जो प्रस्ताव है, जो कि स्टेट असेंबली के में जो बनाया जाता है, फॉर्मुलेट किया जाता है, वो कानून कब बनता है? केवल तब जब राज्यपाल जो है, गवर्नर जो है, जब उसको हस्ताक्षर देगा। और गवर्नर एक इंटेग्रल पार्ट है स्टेट लेजिस्लेचर का। और ये जो लॉ मेकिंग प्रोसेस है ये बहुत अधूरा है जब तक वो हस्ताक्षर ना करे, जब तक अपने वो असेंट ना दे उस प्रस्ताव को। ये केवल भारत में नहीं पर बाकी भी जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं, यही प्रोविजन बाकी भी कंट्रीज में फॉलो किया जाता है। लेकिन एक बात को जरा सोचिए, थोड़ा सोचने वाली बात है। पॉपुलर will की जहां पे बात आती है, आप लोग चुनते हैं अपने विधायकों को, वो जाके वहां पे आपके हित के लिए कानून बनाते हैं, बिल बनाते हैं। अब इसमें अड़चन डालना गवर्नर के द्वारा, क्या ये सही बात है? तो गवर्नर के पास क्या लेजिटिमेट अथॉरिटी है कि, कि उसके पास फाइनल से हो लॉ मेकिंग प्रोसेस में? ये जरा थोड़ी सोचने की बात यहाँ पे आ जाती है, क्योंकि बिल तो कानून तभी बनेगा जब गवर्नर उसको असेंट देगा। ठीक है, तो यानी कि यहां से हम ये बात भी डिड्यूस कर सकते हैं कि गवर्नर का असेंट देना कानून को, यानी कि गवर्नर का असेंट देना प्रस्ताव को कानून बनने से पहले बहुत ही क्रूशियल एक्ट है पूरे लॉ मेकिंग प्रोसेस का।
अब आज के टाइम पे जो कॉस्ट ऑफ असेंट है गवर्नर का वो कुछ ज्यादा ही महंगा हो गया है। वो क्यों हो गया? Because आज के टाइम पे जैसे हम केरल की बात करें या तमिलनाडु की बात करें, कुछ कंट्रोवर्सी अभी हम देख रहे हैं। तो फॉर एग्जाम्पल जैसे केरल में, अब केरल के जो गवर्नर हैं, अब केरल की beg your pardon, जो तमिलनाडु के जो गवर्नर हैं, अगर हम आर एन रवि की बात करें, अब तमिलनाडु की सरकार ने बोला कि जो नीट टेस्ट है, जो नीट टेस्ट है ये हमारे बच्चों के लिए, तमिलनाडु के जो बच्चे हैं उनके लिए बड़ा डिस्क्रिमिनेटरी है। जो सोशो इकोनॉमिक वीक बैकग्राउंड से जो बच्चे आते हैं वो नहीं अफोर्ड कर सकते हैं महंगी महंगी कोचिंग्स नीट के चलते, तो हम नीट एग्जामिनेशन जो है अपने स्टेट में नहीं अलाउ करेंगे, नीट से हमको एग्जेम्पशन चाहिए। तो लेकिन इस प्रस्ताव के ऊपर जो कि डी एम के की सरकार ने पास किया था, इस प्रस्ताव के ऊपर तमिलनाडु के जो गवर्नर हैं वो बैठे रहे। उन्होंने बहुत बाद में जाके ये जो मुद्दा था प्रेसिडेंट को रेफर किया। या अगर हम केरल की बात करें तो केरल में भी जो गवर्नर है, जो राज्यपाल है, उन्होंने मना कर दिया कि वो असेंट नहीं देंगे, जो कि लोकायुक्त अमेंडमेंट बिल है और जो केरल यूनिवर्सिटी अमेंडमेंट बिल है। तो इतना इतना मुश्किल क्यों हो रहा है गवर्नर का असेंट लेना? यानी कि popular will of the people is being obstructed by the will of the governor, ये सोचने वाली बात है। नाउ इसके चलते लेजिस्लेशन में बहुत फिर टर्बुलेंस रहता है, लॉ मेकिंग में अनसर्टेनिटी रहता है, ठीक है, because obviously आपके जो लेजिस्लेटिव प्रोग्राम्स हैं जो कि आपके स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज बना रहे हैं, उसका तो कोई रेलेवेंस रहा नहीं। तो सवाल यहां पे ये आता है कि हम क्या ये अनसर्टेनिटी अफोर्ड कर सकते हैं? So therefore the question of whether a governor is permitted by the constitution, क्या संविधान इस तरह का मैंडेट राज्यपाल को देता है कि आप इनडेफिनेटली किसी प्रस्ताव के ऊपर बैठे रहिए? संविधान में तो काफी चॉइसेस भी हैं। अब आर्टिकल दो सौ की बात करें तो आर्टिकल दो सौ के चलते राज्यपाल के पास कुछ ऑप्शंस हैं कि भाई या तो आप हस्ताक्षर दे सकते हैं, या तो आप बिल का जो प्रस्ताव है उसको मंजूर कर सकते हैं और वो कानून बन सकता है। यदि आपको प्रस्ताव में कुछ बातें नहीं पसंद, यदि आपको पूरा का पूरा बिल ही नहीं पसंद, तो आप वापस भी भेज सकते हैं असेंबली के पास कि असेंबली रिकंसिडर कर सकता है। लेकिन यदि उसके बाद भी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, यानी कि वो असेंबली जो कि पॉपुलरली इलेक्टेड है by the will of the people, यदि वो बिल उसी फॉर्म में राज्यपाल के पास वापस भेज दे तो राज्यपाल गवर्नर के पास एक ही ऑप्शन है कि उन्होंने उसको असेंट देना ही देना है। तो ये बातें आर्टिकल दो सौ में वेल एस्टैब्लिश्ड हैं। संविधान में ये बात कहीं नहीं लिखा हुआ कि भाई आप अगर किसी पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से आए हैं और अगर आप जिस स्टेट में जो राज्यपाल है वहां पे ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी है तो आप उनके प्रस्ताव को, आप उनके मुद्दों को ब्लॉक कर दें। ये संविधान में नहीं लिखी बात, ये असंवैधानिक बातें हैं। बाकी ऑप्शंस क्या हैं आर्टिकल दो सौ के चलते? एक ऑप्शन है कि अगर राज्यपाल चाहे तो वो प्रेसिडेंट की रिकंसिडरेशन के लिए भी उस बिल को रेफर कर सकता है, लेकिन एक टाइम फ्रेम में हो ना। जैसे अभी हमने तमिलनाडु का केस देखा लेकिन ओनली अगर, अब ये हर एक मुद्दे में नहीं होता, ओनली तब जब राज्यपाल को लगता है कि जो बिल मेरे सामने रखा गया है, जो प्रस्ताव मेरे सामने रखा गया है, वो किसी तरीके से हाई कोर्ट की पावर को इंडेंजर करता है, तो ठीक है, तो राज्यपाल चाहे तो ये मैटर प्रेसिडेंट के रेफरेंस के लिए रख सकता है। हर एक मुद्दे के लिए आप कहें कि जी हर एक मुद्दा मैं प्रेसिडेंट को रेफर करूंगा, वो बात सही नहीं है। संविधान में ऐसी कोई बात नहीं मेंशन कि आपने हर एक मुद्दा ही प्रेसिडेंट को रेफर करना है। क्यों किया जाता है? अगेन वहां पे रूलिंग पॉलिटिकल पार्टी सेंटर में कोई और हो, स्टेट में ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे वो रीजनल पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, ये मुद्दा लॉ मेकिंग प्रोसेस के लिए अच्छा नहीं है। एक बात को बिल्कुल ठीक तरीके से, बिल्कुल बिल्कुल स्पष्ट तरीके से हम समझें कि जो लेजिस्लेचर है वो will of the people को रिफ्लेक्ट करता है। लोग वहां पे आते हैं, जो चुन के आते हैं, पांच साल के लिए आते हैं, वो कानून बनाते हैं, नीति बनाते हैं, नियम बनाते हैं लोगों के लिए। और गवर्नर के पास कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो will of the people को ऑब्स्टिकल में डाले, will of the people को ऑब्स्ट्रक्ट करे। और अदरवाइज अगर गवर्नर के पास ये पावर आ भी गई, जो कि बहुत अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, तो what about जो लोगों की जो लोगों की जो एस्पिरेशंस है, जो लोगों की ख्वाहिशें हैं, लोगों की ख्वाहिशें तो जो विधायक है वही पूरी कर सकते हैं ना कानून बना के। तो देर बाय अगर गवर्नर ऑब्स्ट्रक्ट करेगा, that is defeating the whole purpose of the legislative programme. Is it not against the spirit of the constitution? Again ये बात सोचने वाली यहां पे आती है। तो यहां पे थोड़ी कॉशन की बात आती है। संविधान में कुछ ग्राउंड्स मेंशन है कि गवर्नर, राज्यपाल किस ग्राउंड्स पे अपना असेंट विदहोल्ड कर सकता है। तो यानी कि कंफ्लिक्ट है, कोई आपको लगता है कुछ ऐसा मुद्दा है उस बिल में, कोई ऐसा अगर आपको लगता है कि पूरा कोई प्रस्ताव ही अच्छा नहीं है, तो आप रेफर कर सकते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली को, फाइन। लेकिन ये जो पावर है ना, ये रेगुलरली एक्सरसाइज नहीं करनी होती है, ठीक है, इसको बहुत रेयर एक्सरसाइज करनी होती है, बहुत कॉशन के साथ एक्सरसाइज करनी होती है। लॉ मेकिंग प्रोसेस कॉम्प्लिकेटेड है, काफी सारी बातें हैं जो नहीं समझ आती लॉ मेकिंग के प्रोसेस में, because after all governor के माइंड में भी ये है कि अगर मैंने इस प्रस्ताव को असेंट दे दिया, अगर मैंने इस पर हस्ताक्षर कर दिया, तो what if ये कानून जो बने लोगों के हित में ना हो। Because again अपने विवेक को यहाँ पे अप्लाई करना पड़ता है, अपनी विजडम को अप्लाई करना पड़ता है। तो चाहे आप सुप्रीम कोर्ट में हैं, चाहे आप हाई कोर्ट में हैं, चाहे आप वकील हैं, चाहे आप एम एल ए हैं, एम पी हैं, प्रधानमंत्री हैं, गवर्नर हैं, प्रेसिडेंट हैं, एरर कोई भी कर सकता है। लेकिन ये प्रोविजन संविधान में स्पेयरिंगली यूज करनी है, not regularly, arbitrary तरीके से नहीं यूज करना कि आप अपनी डिस्क्रिप्शन से ही करते आ रहे हैं। बाकी देशों में देखिए, यू के की बात करें, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, देखिए वहां पे चाहे राजा हो चाहे रानी हो, तो रॉयल असेंट तो वहां पे भी बहुत जरूरी है फॉर अ बिल, कानून बनने से पहले वहां पे रॉयल असेंट जरूरी है। लेकिन क्राउन के पास पावर है टू विदहोल्ड the dissent, लेकिन ये नहीं है कि वो एब्सोल्युटली अपने असेंट को विदहोल्ड कर सकता है, या कल को कहे कि भी वहां के जो राजा है यू के के, वो कहे कि मेरे को ये प्रस्ताव नहीं पसंद तो मैं नहीं इस पे साइन करूंगा। ऐसा तो प्रोविजन यू के के संविधान में भी नहीं है।
ठीक है, तो यानी यूके में अगर तो रॉयल असेंट, यानी कि जो राजा है यूके के, अब राजा ही हैं, अगर वो रिफ्यूज कर दें अपना असेंट देना प्रस्ताव के ऊपर, तो लेकिन उसके बाद जो बिल है, बिल फिर भी पास किया जाता है। बिल इस करके रुकेगा नहीं, कानून इस करके बनने से ही नहीं रुकेगा कि रॉयल असेंट उस बिल को नहीं मिला था। हम अमेरिका की बात करें, है ना, अमेरिका की भी बात करें तो वहां पे जो प्रेसिडेंट है वो भी इंपावर्ड है अमेरिका के संविधान के हिसाब से कि वो भी चाहें तो एक प्रस्ताव को, बिल को वापस रिटर्न कर सकते हैं टू the house, या अपना असेंट भी रिफ्यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर अमेरिका में, अमेरिका का संविधान क्या कहता है, लेकिन अगर if the house passes the bill back to the president with two thirds of the each house voting for that bill, तो यू एस के प्रेसिडेंट को भी ये जो प्रस्ताव है वो स्वीकार करना पड़ेगा। इसके लिए अब इससे इसके चलते हमारे लिए क्या सबक है, तो यानी कि यहां पे ये हम देख सकते हैं कि रिफ्यूजल ऑफ असेंट जो है ये प्रैक्टिस किसी भी डेमोक्रेटिक, बाकी डेमोक्रेटिक कंट्रीज में नहीं करी जाती है। और बल्कि यूके और अमेरिका की अगर हम बात करें तो वहां पे तो वहां पे तो असंवैधानिक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन इटसेल्फ ये बात प्रोवाइड करती है कि चाहे आप यूके के राजा हो या रानी हो, चाहे आप अमेरिका के प्रेसिडेंट हो, जितने मर्जी आप शक्तिशाली हो, लेकिन जो बिल आपके पास, जो प्रस्ताव आपके पास हाउस की तरफ से आया है वो अगर आप रिफ्यूज करेंगे तो डजेंट मीन कि हाउस उस बिल को आगे कानून में नहीं कन्वर्ट करेगा। ठीक है, the bill passed by the legislature will become a law even अगर आप अपना असेंट ना भी दें। तो यहां पे सवाल ये खड़ा उठता है, एक बहुत लेजिटिमेट क्वेश्चन यहां पे खड़ा उठता है कि जो गवर्नमेंट, अगर राज्य सरकार है, राज्य सरकार और गवर्नर के बीच में, राज्यपाल और राज्य सरकार के बीच में कोई तू तू मैं मैं है, या अगर कोई राज्य, अगर you know अगर हम राज्य सरकार की बात करें, चलो तमिलनाडु की ही बात करें, उनको लगता है कि बहुत लंबे अरसे से गवर्नर जो है अपना असेंट नहीं दे रहे हैं, तो क्या वो इस बात को हाई कोर्ट में लेके जा सकते हैं, कोर्ट ऑफ the law में लेके जा सकते हैं? लेकिन हमारे संविधान में आर्टिकल तीन सौ इकसठ के चलते ये भी प्रोविजन है कि आप गवर्नर या प्रेसिडेंट के अगेंस्ट कोई भी क्रिमिनल या सिविल प्रोसीडिंग्स नहीं प्रोसीड कर सकते हैं, खास करके अगर उन्होंने कोई भी ऐसा काम करा है in exercising their power. Laxmikant में आपने पढ़ा होगा लेजिस्लेटिव पावर्स गवर्नर की हो, प्रेसिडेंट की हो, तो यानी कि गवर्नर और प्रेसिडेंट दोनों को कंप्लीट इम्यूनिटी मिलती है अपने कार्यकाल में कि भी जो वो काम अपने ओहदे में रह के, अपनी पोजीशन पे रह के कर रहे हैं, चाहे वो बिल को विदहोल्ड करना हो, चाहे वो असेंट देना ना हो, उसको आप वहां पे क्रिमिनलाइज नहीं कर सकते हो। ठीक है, तो एक बहुत यूनिक सिचुएशन है जहां पे किसी राज्य सरकार के सामने ये ऑप्शन आता है कि वो राज्यपाल के इस फैसले को चैलेंज करे हाई कोर्ट में। सजेशंस की बात यहां पे आती है जो पीडीटी आचार्य यहां पे रखते हैं। देखिए, राज्यपाल एक हाई कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है, तो वो एक आर्बिट्री मैनर से, डिस्क्रिशनरी मैनर से, अपनी मर्जी से एक्ट नहीं कर सकते, कुछ दायरे में रह के। ठीक है, चेक्स एंड बैलेंसेस बहुत जरूरी हैं। लेजिटिमेट रीजन है, अगर गवर्नर को लगता है कि भी इस रीजंस के कारण मैं इस बिल को विदहोल्ड कर रहा हूं, तो वो बताइए क्या कारण है। ठीक है, आप रीजंस बताइए कि आप किस कारण करके उसको असेंट नहीं दे रहे हैं। Why are why are you obstructing the law making process? Supreme Court के व्यूज यहां पे क्या कहते हैं? सुप्रीम कोर्ट के अगर हम बात करें Rameshwar Prasad and others versus the Union of India. यहां पे कोर्ट ने यह बोला कि जो इम्यूनिटी दी जाती है आर्टिकल तीन सौ इकसठ के चलते वो एब्सोल्यूट नहीं है। That does not take away the power of the, that does not take away the power of the court कि कोर्ट इस बात को इन्वेस्टिगेट कर सकती है, स्टडी कर सकता है कि क्या ऐसे कारण रहे हैं कि राज्यपाल हो या प्रेसिडेंट हो वो अपने हस्ताक्षर नहीं दे रहे हैं, क्यों उन्होंने बिल को रिफ्यूज किया है असेंट देने के लिए, क्यों इतने टाइम के लिए विदहोल्ड किया हुआ है। तो ये पावर कोर्ट के पास है, ये सुप्रीम कोर्ट के ही यहाँ पे व्यूज आ जाते हैं। तो कंक्लूजन की बात करें, देखिए संविधान में कोई फिक्स टाइमलाइन नहीं है गवर्नर को बताने के लिए कि भी कितने टाइम में वो अपना असेंट दें, कितने टाइम में ना दें। क्योंकि अगेन मैंने बात अभी आपको पहले भी बताई थी कि लॉ मेकिंग प्रोसेस बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है, आपको देखना पड़ता है, अपना विवेक वहां पे अप्लाई करना पड़ता है कि यदि आपने ये फैसला लिया तो इसका इंपैक्ट क्या होगा। तो लेकिन that doesn't mean कि अगर संविधान में ये टाइमलाइन आपको प्रोवाइडेड नहीं है, that doesn't mean कि आप बैठे रहेंगे उस प्रस्ताव को लेके, ठीक है। ये पर्पस क्या था ऑप्शंस देने का कि आपके पास चार तरह की ऑप्शंस हैं कि आप या तो असेंट करिए या विथहोल्ड करिए या प्रेसिडेंट को रेफर करिए। कि भाई अगर आपको नहीं पता लग रहा, अगर आपके विवेक में, आपके विजडम से आपको नहीं पता लग रहा कि आपको क्या करना चाहिए, तो आप ये ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर सकते हैं। डजंट मीन कि आप इनडेफिनेटली किसी प्रस्ताव के ऊपर बैठे रहें। तो ये बात हमारे लिए इंपॉर्टेंट है समझनी। चलिए अगला article, don't lure but persuade. क्यों इस आर्टिकल के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं? रिसेंटली क्या हुआ है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने प्रपोजल रखा है कि भी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, अब देखिए रेवड़ी पॉलिटिक्स को लेके, रेवड़ी कल्चर को लेके बहुत सारी डिबेट पीछे चली थी, हमने काफी आर्टिकल्स भी डिस्कस करे थे। अब पॉलिटिकल पार्टीज बहुत बड़ी बड़ी बातें बोलती हैं, हम फ्री में साइकिल बांटेंगे, फ्री में लैपटॉप्स बांटेंगे, फ्री में बिजली देंगे। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, आम आदमी पार्टी हो, समाजवादी पार्टी हो, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो। कुछ पार्टीज ये भी कहती हैं कि जी हम पानी में बस चला देंगे, तो चलाइए, लेकिन पानी में बस चलाना या लैपटॉप बांटना, क्या आप जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, क्या वो आप अपने फंड्स में से दे रहे हैं, क्या आप अपने पॉलिटिकल पार्टी फंड में से दे रहे हैं, या आप हमारे पैसे में से, जो इंसान टैक्स दे रहे हैं कि उनके पैसे में से ये सब चीजें बांट रहे हैं? तो क्या जरूरी नहीं है दोस्तों, जरा सोचिए इस बात को, क्या जरूरी नहीं है कि लोग भी इस बात पे गौर करें? वोट देने से पहले लोगों को भी इस बात का विवेक होना चाहिए, इस बात का विजडम होना चाहिए कि क्या ये जो बड़ी बड़ी बातें पॉलिटिकल पार्टीज अपनी मैनिफेस्टोज में कह रही हैं, क्या ये सब्सटैंशियल बातें हैं, क्या ये फीजिबल है भी कि नहीं। तो इन्फॉर्म्ड सिटीजनरी होना बहुत ज्यादा जरूरी है। परसों सिटीजन सेंट्रिक अप्रोच का एक आर्टिकल हमने डिस्कस किया था, मिशन कर्मयोगी की हमने बात करी थी। अगेन ये सब बातें हम कोरिलेट कर सकते हैं, अगर ऐसा क्वेश्चन हमको मेंस में आता है तो ये सब बातें कोरिलेट करके एक अच्छा सा आंसर हम बना सकते हैं। नाउ यानी कि जिन लोगों को आप इलेक्ट करते हैं उनको अकाउंटेबल होल्ड करना। आइडिया क्या है कि पार्टीज कम्युनिकेट करें खास करके लोगों को, इलेक्टर्स को, कि भाई जो फिस्कल कॉस्ट है ये सब डिमांड्स पूरी करने का वो क्या पड़ेगा।
अब ये जो सब बात है ये already model code of conduct दो हज़ार पंद्रह में इस्टेब्लिश करी गई थी, ठीक है। तो अब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया एक फ्रेमवर्क सामने रखेगा जिस फ्रेमवर्क के चलते पॉलिटिकल पार्टीज वोटर्स को बता सकते हैं कि भाई देखो इतना सारा आउटगो होने वाला है टैक्स पेयर्स मनी में से, ताकि वो एक इन्फॉर्म्ड चॉइस ले सकते हैं। लोग बेवकूफ नहीं है, लोगों को पता है। अब आप लोगों को बेवकूफ नहीं बना सकते हैं, चाहे वो गांव में रह रहे हैं चाहे वो शहर में रह रहे हैं। Now this approach is definitely being citizen centric. अगर तो पॉलिटिकल पार्टीज इस आइडिया पे अग्री करते हैं और ये ऑलरेडी बात मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में भी इंक्लूडेड है, तो हर एक पॉलिटिकल पार्टी को लोगों को, समाज में लोगों को ये बताना पड़ेगा कि कौन सी प्रॉमिस है जो कि हम टारगेट कर रहे हैं। क्या ऐसी बड़ी प्रॉमिस है कि जी हम पानी में बस चला देंगे, ठीक है, ये कर देंगे, वो कर देंगे, किस एक्सटेंट तक इस प्रॉमिस को कवर किया जाएगा। अगर हमने बिजली बांटनी है, पानी बांटना है, किस एक्सटेंट तक इसको हम कवर कर पाएंगे, कितने लोग होंगे जो कि लेजिटिमेट हकदार होंगे इस स्कीम के, हर किसी को फ्री में पानी बिजली नहीं चाहिए, कितना खर्चा लगेगा इसको इंप्लीमेंट करने के लिए, और इसका जो खर्चा जो लगेगा उसके पैसे जो होंगे, जो खर्चे में इन्वॉल्व होंगे वो कैसे रेस किए जाएंगे, कॉस्ट कैसे आप मीट करेंगे उस चीज की। तो डेफिनेटली ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी। अब लोगों को पता लगेगा कि इसका फिस्कल चैलेंज क्या है। तो चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का ये कहना है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे वो सेंटर पे हो चाहे वो स्टेट्स में हो, उनको बताना पड़ेगा कभी देखो जो बजट है आपके पास कितनी रेवेन्यू रिसीट्स आ रही हैं, कितना आपका एक्सपेंडिचर हो रहा है। Because देखो बात समझो कि ये जो सब खर्चे हैं ये तो सब खर्चे तभी हो पाएंगे ना अगर लेजिस्लेटिव असेंबली इस खर्चे को अगर पास करेगी बजट में। अब ये तो पॉलिटिकल पार्टी के अकाउंट में से नहीं जा रहा, आम आदमी पार्टी हो या शिरोमणि अकाली दल हो या कांग्रेस हो या समाजवादी पार्टी हो, उनके अपने पार्टी फंड में से तो नहीं जा रहा। वो तो अपने पार्टी फंड में से कतई एक रुपया भी नहीं खर्च करेंगे। कहां से खर्च करेंगे? अब टैक्स पेयर्स मनी में से करेंगे। तो इस सब के बारे वोटर को पता होना चाहिए, इन्फॉर्म्ड सिटीजनरी की बात आती है। पर सवाल यह आता है कि क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की इन्वॉल्वमेंट लेजिटिमेट है भी कि नहीं। अब ये भी कह सकते हैं कि भाई इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को क्या पड़ा है कि भाई पॉलिटिकल पार्टीज कैसे खर्चा कर रही हैं, पॉलिटिकल पार्टीज अपने मैनिफेस्टो में क्या क्या बातें लिख रही हैं, पॉलिटिकल पार्टीज बोले कि जी हम लोगों को रोज पिज्जा बांटेंगे, बर्गर बांटेंगे, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की क्या सिरदर्दी है। ये सवाल यहाँ पे आ जाता है कि पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो तो पॉलिटिकल पार्टीज की है, why should Election Commission of India have the headache of being involved? ये सवाल यहाँ पे खड़ा उठ जाता है। लेकिन जुडिशरी के व्यूज की हम बात करें तो जुडिशरी ने, सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दो हज़ार तेरह में दिया था जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा था दैट देखो पॉलिटिकल पार्टीज का पूरा राइट है कि जो भी इलेक्टोरल प्रोमिसेस हैं वो कह सकते हैं, जो भी उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में बातें रखनी है, जो भी उन्होंने बांटना हो, फ्री में बांटना हो, जैसे भी बांटना हो, मैनिफेस्टो में इलेक्टोरल प्रोमिसेस जो हैं वो करप्ट प्रैक्टिसेस नहीं है, एज लॉन्ग अगर वो फाइनेंस की जा रही है बाय the budgetary allocation. तो अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी कल को सत्ता में आती है, बहुमत के साथ आती है, तो डेफिनेटली उनके जो विधायक हैं वो ये प्रस्ताव को असेंबली में पास करेंगे, तभी ये प्रपोजल लॉ बन पाएगा और तभी उस स्कीम के चलते या उस मैनिफेस्टो की जो प्रॉमिस है उसके चलते उस उस पर्टिकुलर चीज को फंडिंग मिल पाएगी। तो let that be to the political party.
हाँ, लेकिन अगर कोर्ट ने ये बात भी बोली थी कि भाई अगर तो पॉलिटिकल पार्टीज बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी प्रोमिसेस कर रही हैं, ठीक है, जिसके चलते लगता भी है कि वो फिजिकली फीजिबल नहीं होगा, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कुछ गाइडलाइंस ले डाउन कर सकती है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अगर गाइड अगर गाइडलाइंस ले डाउन कर भी दे, उस गाइडलाइंस को स्वीकार कौन कर रहा है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं election commission of India toothless body बन रही है इस पर्टिकुलर मामले में कि गाइडलाइंस या फ्रेमवर्क नहीं स्टैब्लिश कर पाए। ये बात तो दो हज़ार तेरह की थी, तो आज दो हज़ार बाईस में बात क्यों स्टडी करी जा रही है। Now conclusion की बात करें, अगर इसको इंप्लीमेंट करा जाता है तो डिटेल्ड जो फाइनेंशियल डिस्क्लोजर्स हैं किसी भी स्कीम के चलते, किसी भी प्रॉमिस के चलते, वो लोगों के सामने होंगे और लोग एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले पाएंगे कि भाई इस पार्टी को वोट करने में फायदा है भी कि नहीं है, ठीक है। और डेफिनेटली जो राइवल पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो भी अंडर वॉच रहेंगी, वो भी अंडर स्क्रूटनी रहेंगी। तो डेफिनेटली इसका इंपैक्ट बहुत पॉजिटिव भी हो सकता है, चाहे नेगेटिव भी हो सकता है, लेकिन डेफिनेटली जो प्रोस्पेक्ट है of the party winning of the electorate, उसके ऊपर कंसिडरेबल इंपैक्ट पड़ेगा। लास्ट आर्टिकल आज का, strengthening the C S R framework, that is a profitable idea. Now corporate social responsibility की यहाँ पे बात करेगी तो दो हज़ार तेरह में, तो अगर हम बात करें कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी रिजीम, ये भारत में कब सेट ये भारत में कब आया था? Under section one thirty five of the Companies Act, जो कि दो हज़ार तेरह में एस्टैब्लिश करा गया था, लेजिस्लेट करा गया था। तो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें, यानी कि आपने दो प्रतिशत of your average net profits in the preceding three financial years जो है वो आपने कंट्रीब्यूट करने हैं सोसाइटी के टुवर्ड्स, समाज के टुवर्ड्स। तो सी एस आर स्पेंडिंग जो है वो भारत में लगभग दस हज़ार करोड़, जो दो, अगर दो हज़ार चौदह पंद्रह के अगर हम आंकड़ों की बात माने तो आज लगभग पिछले सात आठ सालों में ये चौदह पंद्रह हज़ार करोड़ ज़्यादा हो चुका है, तो लगभग अभी पच्चीस हज़ार करोड़ के आसपास है। लेकिन पिछले आठ नौ सालों में जो कंपनीज हैं, चाहे वो डोमेस्टिक हो, चाहे वो इंडियन कंपनीज हो, चाहे वो फॉरेन विदेशी कंपनीज हो जिनका यहाँ पर रजिस्टर्ड you know subsidiaries हैं, उनके मुनाफे में तो बहुत इंक्रीमेंट हुआ होगा पिछले आठ नौ सालों में, लेकिन इतना प्रोपोर्शनेट इंक्रीमेंट हम सी एस आर में क्यों नहीं देख रहे हैं? क्या आपको ये बात पता है कि लगभग दो हज़ार नौ सौ छब्बीस कंपनीज थी दो हज़ार बीस इक्कीस में जिन्होंने एक पैसा भी नहीं खर्च करा कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के चलते। और कंपनीज जो कि less than the prescribed limit of two percent, जैसे आपको मैंने बोला कि दो प्रतिशत अगर आप जितना भी आपका एवरेज नेट प्रॉफिट बनता है पिछले तीन फाइनेंशियल ईयर्स में, तो उसका दो प्रतिशत आपने कंट्रीब्यूट करना है। काफी ऐसी काफी ऐसी कंपनीज हैं जो कि दो प्रतिशत से भी कम स्पेंड कर रहे हैं सी एस आर में। और इनफैक्ट यहां पे एक और आंकड़ा सामने आया that there was also decline in the number of companies participating in C S R. तो यानी कि पच्चीस हज़ार एक सौ तीन कंपनीज अगर फिस्कल ईयर दो हज़ार उन्नीस बीस में थी तो वो अब कितनी रहेगी, सत्रह हज़ार सात कंपनीज। Now तो ये हम सवाल हमारे सामने आता है, थोड़ा सोचने वाली बात है कि क्या दो प्रतिशत जो लिमिट है क्या वो एडिक्वेट है? देखिए हमारे यहाँ पे हमारे समाज में देखिए गरीबी तो बहुत है, अपलिफ्टमेंट की रिक्वायरमेंट है, पावर्टी एलिविएशन प्रोग्राम्स की रिक्वायरमेंट है। नाइनटीन नाइंटी वन के बाद एक मिक्स्ड इकोनॉमी के एटमॉस्फेयर में हम रह रहे हैं, हर एक खर्चा सरकार उठाए तो वो बात भी सही नहीं है। अब हम अपनी ग्रीन एनर्जी, ग्रीन ट्रांजिशन की हम बात करें तो बार बार हम ये बात करते हैं कि भाई हमको रिन्यूएबल एनर्जी के टुवर्ड्स अगर जाना है या सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजीज की भी बात करें, इसमें सरकार के पास इतनी फंड्स नहीं है कि सरकार अकेला ही इसमें कंट्रीब्यूट कर सके। प्राइवेट सेक्टर को बहुत कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा, चाहे एजुकेशन है, सैनिटेशन है, हेल्थ केयर प्रोग्राम्स हैं, प्राइवेट सेक्टर को बहुत ज़्यादा यहाँ पे कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा। तो अब डेफिनेटली प्राइवेट सेक्टर में एक लालच आ जाता है प्रॉफिट का, वो होना भी चाहिए। चलो प्राइवेट सेक्टर तो सोशल वेलफेयर के लिए नहीं बना हुआ, वो तो पब्लिक सेक्टर बना हुआ है। प्राइवेट सेक्टर को जो सेठ है, जो एंटरप्रेन्योर है, उद्योगपति है, उसको तो अपना प्रॉफिट निकालना है। लेकिन जरा सोचने वाली बात है कि क्या दो प्रतिशत जो लिमिट है, क्या वो अभी भी, क्या ये सही है, क्या ये एडिक्वेट है? तो कंपनीज को इंकरेज करना चाहिए कि वो ज्यादा स्पेंड कर सके अगर उनके पास ज्यादा मुनाफा हुआ है, अगर उनके पास ज्यादा पैसे हैं। इनफैक्ट बहुत सारी प्राइवेट कंपनीज ऐसी प्रैक्टिस सामने आई है कि उन्होंने अपने खुद के चैरिटेबल फाउंडेशन सेटअप करे हुए हैं और वो वहां पे जो सी एस आर में पैसा जाना चाहिए वो पैसा वो फाउंडेशंस में डाइवर्ट कर रहे हैं। अब क्या ये बातें कंपनीज एक्ट या सी एस आर रूल्स में स्टैब्लिश्ड हैं? अब इन बातों को थोड़ा इन्वेस्टिगेट करने की रिक्वायरमेंट है। तो थोड़ा सा यहाँ पे फैक्चुअल इंफॉर्मेशन वैल्यूएशन के तौर पे, तो जहां पे हम सेक्शन एक सौ पैंतीस शेड्यूल सेवन की हम बात करते हैं कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह की, तो इसके चलते जो लिमिट है for the for the applicability of the C S R, तो यहाँ पे क्या आ जाता है, तीन कंडीशंस आ जाती हैं। कोई भी कंपनी जिसका जो नेटवर्थ है पाँच सौ या पाँच सौ करोड़ से ज्यादा हो, जिसका टर्नओवर जो है वो हजार करोड़ या उससे ज्यादा हो, या जिसका नेट प्रॉफिट है वो पांच करोड़ या पांच करोड़ से ज्यादा हो, तो ये तीन क्राइटेरिया आ जाते हैं। अगर आप इन आप, अगर आपकी कंपनी इन तीन क्राइटेरियाज में आती है तो आपको सी एस आर के प्रति कंट्रीब्यूट करना है टू परसेंट, ठीक है। और ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की जिम्मेवारी है कि कंपनी जो है वो स्पेंड करेगी in every financial year a minimum of two percent जो एवरेज नेट प्रॉफिट एक कंपनी ने बनाए थे three immediately preceding financial years में। वैसे सी एस आर अमेंडमेंट्स के चलते ना आज अरविंद सर ने एक बड़ा अच्छा वीडियो भी सुबह बनाया है फ्यू मिनट सीरीज में, तो उसको भी जरूर देखिएगा कि सी एस आर पॉलिसी में क्या अमेंडमेंट करी गई है दो हज़ार बाईस में। ना अब बेनिफिट्स ऑफ सी एस आर की बात करें, देखिए आप जो आप कोई भी कंपनी हो, चाहे आप एफ एम सी जी कंपनी है, चाहे आप ऑटोमोबाइल कंपनी है, आपकी पब्लिक इमेज सुधरती है। अगर आप लोगों में रह के काम करते हैं, लोगों की भलाई के लोगों की भलाई के लिए काम करते हैं, तो लोग आपके प्रोडक्ट्स के साथ, आपके ब्रांड के साथ और ज़्यादा जुड़ना शुरू करेंगे, आपको और ज़्यादा मीडिया कवरेज मिलेगी। देखिए स्वच्छ भारत के चलते डिटॉल को कितनी मीडिया कवरेज मिली थी, डिटॉल ने कितना बड़ा corporate social responsibility programme run किया था, है ना। तो इस तरह के जो प्रोग्राम्स है डेफिनेटली लोग आपके साथ जुड़ते हैं। अब पैंडेमिक के चलते सैनिटाइजर्स के बारे, सैनिटेशन के बारे कितनी मूवमेंट स्प्रेड करी गई थी। तो अब डेफिनेटली कंपनीज अगर इस तरह के स्टेप्स उठाएंगे, खास करके जब देश अगर बहुत कठिनाई में गुजर रहा है या महामारी में जैसे हमारा देश गुजरा था, तो लोग आपके साथ जुड़ते हैं, ठीक है। तो नेकी को हर कोई याद रखता है। अब ज्योग्राफिकल बायस की हम बात करें, लेकिन ऐसा क्यों है कि लगभग पचास प्रतिशत से ज्यादा जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कंपनीज हैं वो केवल जो डेवलप्ड राज्य हैं, महाराष्ट्र है, तमिलनाडु है, कर्नाटक है, गुजरात है, कि केवल वहीं तक उनका सी एस आर जो है वो सीमित है।
और जो पॉपुलस अगर हम राज्यों की बात करें, उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, या अगर हम मिनरल रिच ट्राइबल स्टेट्स की बात करें, झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है, जहां पे इतनी बड़ी बड़ी माइनिंग कंपनीज अपने प्रोजेक्ट रन करते हैं, वहां पे समाज के प्रति वहां पे सी एस आर स्पेंडिंग ज्यादा क्यों नहीं है, ये सवाल यहां पे खड़ा उठता है। एक एनालिसिस सी एस आर स्पेंडिंग का ये बताता है दो हज़ार चौदह से अठारह के बीच में कि ज्यादातर जो सी एस आर स्पेंडिंग हुआ है वो एजुकेशन में हुआ है, thirty seven percent, which is good, which is not bad. Health और सैनिटेशन में लगभग तीस प्रतिशत है, लेकिन एनवायरनमेंट में बहुत कम स्पेंडिंग करी गई है, दस प्रतिशत से भी कम करी गई है। तो ये बात सोचने वाली है कि जो माइनिंग कंपनीज हैं ये मोस्टली कहाँ ऑपरेट करती हैं, खास करके जो मिनरल रिच स्टेट्स हैं, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, तो जो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन वहां पे हो रहा है, तो क्या इन कंपनीज की वहां पे जिम्मेवारी नहीं बनती, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती कि कैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के टुवर्ड्स मूव करा जा सकता है? और जब सी एस आर स्पेंडिंग की बात आती है तो क्वालिटी वर्सेस क्वांटिटी की बात आती है। तो केवल आप कहिए कि आपने हजारों करोड़ खर्च करे हैं, लेकिन वो हजारों करोड़ का इंपैक्ट क्या हुआ है, क्या उसका कोई पॉजिटिव सोशल इंपैक्ट हुआ है, कोई पॉजिटिव एनवायरमेंटल इंपैक्ट हुआ है? तो क्वालिटी वर्सेस क्वांटिटी की भी बात यहां पे आ जाती है। ठीक है, अब इस बात को कौन ऑडिट करे, इस बात को कौन मॉनिटर करे? कंपनी तो बताएगी भी हमने कितना स्पेंड करा है, कितना नहीं स्पेंड करा है, कितना अंडर स्पेंड करा है या कितना ओवर स्पेंड करा है। सिर्फ यहीं तक कंपनी की जो है वो रिपोर्ट सीमित रहेगी। कंप्लायंस मैकेनिज्म की बात करें, ऑडिटर जो जो एक ऑडिटर है, ऑडिटर सिर्फ इन्वेस्टिगेट कर सकता है only the details of the spending, कि भी कितना स्पेंड करा है, कितना ओवर स्पेंड करा है, कितना अंडर स्पेंड करा है, लेकिन what about the quality of the expenditure, auditor उसको ऑडिट नहीं कर सकता। ठीक है, अगर इनएडिक्वेट आपकी सी एस आर परफॉर्मेंस है, उसको कौन ऑडिट करेगा, उसको कौन मॉनिटर करेगा? तो ऑडिटर के पास ये पावर नहीं है। तो कुछ सजेशंस यहाँ पे दिए गए हैं कि कैसे सी एस आर को स्ट्रेंथन किया जा सकता है। पहले तो एक नेशनल लेवल प्लेटफॉर्म को बनाया जाए, which is of course centralised by the Ministry of Corporate Affairs, लेकिन उसमें एक डिसेंट्रलाइजेशन का एलिमेंट हो कि जो स्टेट्स हैं, स्टेट्स अपने आप डिसाइड करें, खास करके जो गरीब राज्य हैं, जो पॉपुलर स्टेट्स हैं, कि भी कौन से ऐसे potential C S R admissible projects रहेंगे। तो कंपनीज अपना सारा का सारा जो सी एस आर स्पेंडिंग है वो केवल महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु में ना आके, बट जो बाकी जो जो स्टेट्स हैं, जो गरीब राज्य हैं, वहां पे भी स्पेंडिंग बढ़ा सके। ठीक है, और कंपनीज असेस कर सकते हैं कि उनके जो सी एस आर फंड्स हैं वो कहाँ ज्यादा इंपैक्टफुल रहेंगे, क्या वो एजुकेशन में रहेंगे, क्या वो सैनिटेशन में रहेंगे, क्या वो हेल्थ सेक्टर में रहेंगे, या वो एनवायरमेंट में रहेंगे। ठीक है, तो और प्रेफरेंशियल जो ट्रीटमेंट है, जो प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट है वो कहाँ होना चाहिए कंपनीज का, कि भी जिन राज्यों में वो ऑपरेट कर रहे हैं वहां पे वो ज्यादा खर्चा करें। अब अगर ये सब सजेशंस अगर हम इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं तो हमारा जो एस्पिरेशनल इंडिया प्रोग्राम है, यानी कि लगभग एक सौ सत्रह डिस्ट्रिक्ट जो कि नीति आयोग ने आइडेंटिफाई करे हैं, उसको बहुत इंपेटस मिल सकता है। और मोस्टली इस एक सौ सत्रह जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं ये कौन से हैं जहां पे जो पैरामीटर्स हैं as far as health indicators is concerned, education indicators is concerned, वो ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। और इसमें से काफ़ी ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स भी हैं जो कि left wing extremism affected districts हैं। तो अगर corporate social responsibility in aspirational districts में बढ़ता है तो definitely socio economic parameters in districts के और बेटर हो सकते हैं।
तो वे फॉरवर्ड की बात करें, कंपनीज को प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा एनवायरमेंट रिस्टोरेशन को, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हमने ग्रीन ट्रांजिशन के टुवर्ड्स मूव करना है, रिन्यूएबल एनर्जी के हमने टारगेट्स मीट करने हैं, तो सी एस आर स्पेंडिंग ज्यादा होनी चाहिए। और यहां पे सजेशन दिया गया कि लगभग मिनिमम पच्चीस प्रतिशत तो एनवायरमेंट रीजनरेशन के लिए कंपनीज तो जरूर स्पेंड करें। अब केंद्र सरकार काफी ऐसी स्कीम्स ऐसे रन कर रही है, जो अगर हम सैनिटेशन, वाटर, जैसे जल जीवन मिशन है, एजुकेशन की हम बात करें या सैनिटेशन की बात करें, तो अब यहाँ पे सी एस आर फंड्स अगर इन स्कीम्स के टुवर्ड्स नहीं लेकिन केवल एनवायरमेंट रीजनरेशन के टुवर्ड्स ज्यादा जाएं तो वो ज्यादा बेहतर रहेगा। Because जो एफर्ट्स राज्य सरकार के द्वारा किए जा रहे हैं, अगर जो एफर्ट्स केंद्र सरकार के द्वारा किए जा रहे हैं, अगर वही efforts under the garb of C S R अगर कॉर्पोरेट्स भी कर रहे हैं, कंपनीज भी कर रही हैं, उसका ज्यादा फायदा नहीं होने वाला। जहां पे सरकार ज्यादा कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रही है, वहां पे अगर कंपनी ज्यादा कंट्रीब्यूट करें, उसका इंपैक्ट सोसाइटी पे ज्यादा रहेगा। Question of the day, now evaluate the status of C S R spending in India. ये क्वेश्चन का एक पार्ट है। How can C S R spending contribute towards India's green transition, ये क्वेश्चन का दूसरा पार्ट है। और suggest measures to strengthen C S R, ये इस क्वेश्चन का तीसरा पार्ट है। आपने इस क्वेश्चन को ढाई सौ शब्दों में आंसर करना है और इस क्वेश्चन को आप पोस्ट कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। Now we have a Telegram group, the name of the Telegram group is editorials with mains answer writing. You can post your answer and while watching the video, आप अभी वीडियो देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, आपको ये लिंक दिखाई देगा। यदि आप इस लिंक को क्लिक करेंगे आपको हमारे चैनल के टुवर्ड्स रीडायरेक्ट किया जाएगा। और एल्स अगर आपको लगता है कि लिंक एक्सपायर हो चुका है तो आप हमारे इस नंबर पे अपने टेलीग्राम की ऐप से मैसेज भी भेज सकते हैं, six two eight zero one double three one double seven. और अगर आप जेन्युइनली मैसेज भेजेंगे तो हम आपको ऐड करेंगे। ऐसा नहीं है कि आप मैसेज भेज रहे हो हम, हमको कोई मजा आ रहा है कि आपको ऐड नहीं करेंगे। कुछ लोग स्पैम करने के तौर पे ना कमेंट करते रहते हैं कि जी हम मैसेज कर रहे हैं लेकिन हमको ऐड नहीं किया जा रहा। तो अगर आप जेन्युइनली सीरियस एस्पिरेंट हैं, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, गॉसिप करने में बिलीव नहीं करते हैं, तो प्लीज इस टेलीग्राम ग्रुप का हिस्सा बनिए और इसका फायदा उठाइए। यहाँ पे बेस्ट आंसर और मॉडल आंसर भी शेयर किया जाता है। तो दोस्तों अगर मैं जाने से पहले आपके साथ एक एडवर्टाइजमेंट आपके साथ शेयर करना चाहूँ तो दोस्तों हमारी प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज है for U P S C two thousand twenty three. Best answer आज थोड़ा टाइम नहीं लग पाया, बेस्ट आंसर आपके साथ हम शाम को टेलीग्राम के ग्रुप में ही पिन कर देंगे, but just a quick advertisement जो आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ। सो प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज है for U P S C two thousand twenty three. यदि आप अगले साल अपना अटेम्प्ट देंगे, चाहे वो पहला है, चाहे वो पांचवा है, चाहे वो छठा है, प्रीलिम्स क्लियर करना तो बहुत जरूरी होता ही है। और बहुत सारे बच्चों को चिंता रहती है कि प्रीलिम्स को कैसे क्लियर करें, because prelims is becoming increasingly competitive. And frankly speaking, कोई भी आप किसी भी अकेडमी की टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करिए, कोई भी अकेडमी ये नहीं बता सकती कि किस तरह के क्वेश्चंस आने वाले हैं, करंट अफेयर्स ज्यादा आएंगे कि स्टैटिक ज्यादा आएंगे, बट प्रैक्टिस करना वो हमारा काम है, प्रैक्टिस हम कर सकते हैं। तो यदि आप हमारी टेस्ट सीरीज अवेल करना चाहते हैं तो आप हमारी टेस्ट सीरीज अवेल कर सकते हैं। अब ये कूपन कोड है प्रीलिम्स टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, इसको अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपको थर्टी थ्री परसेंट ऑफ मिलेगा। और इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे toll free number one eight double zero eight nine zero three zero four three पे कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रहेगा, मिलेंगे हम कल और चर्चा के साथ और एनालिसिस के साथ। तो आप अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much, जय हिंद।